जिस टीम के 24 रन पे ही चार मेन खिलाड़ी आउट हो जाएं और एक खिलाड़ी रिटायर्ड हर्ट हो जाए, उस टीम का हारना लगभग तय है। कुछ ऐसा ही हुआ चेन्नई और मुंबई के मैच में, जहां पर फाफ डुप्लेसी, मोइन अली, रैना और धोनी तो आउट हो गए और अंबाती रायडू रिटायर्ड हर्ट हो गए। आधी टीम 24 रन पे अंदर। तो उस समय कमाल की पारी खेली एक यंग लड़के ऋतुराज गायकवाड़ ने, जिसने अट्ठावन गेंदों पर अट्ठासी रन बनाए। और सबसे बड़ी बात यह थी कि ओपनिंग खेलने आया यह बंदा पूरे 20 ओवर तक खेला और नोट आउट रहा, जिसकी बदौलत CSK ने एक सौ छप्पन रन का स्कोर बनाया और उसके साथ ही साथ इसी स्कोर को डिफेंड करके मैच जीत लिया। गायकवाड़ की इस हीरोइक पारी के लिए उसे प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया। गाइस, इस यंग लड़के के लिए आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे amazing videos के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलता है अगली वीडियो में। क्रिकेट का त्योहार यानी कि आईपीएल 19 सितंबर 2021 से शुरू होने वाला है। वैसे तो आईपीएल का हर सीजन सुपर हिट रहता है, लेकिन अब तक खेले गए आईपीएल के सीजन्स में से सबसे शानदार सीजन आईपीएल 2010 का रहा था, जिसे चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता था, जो कि आईपीएल की सबसे पसंदीदा टीमों में से एक है। पर खास बात यह थी कि यह ऐसा पहला सीजन था जिसे यूट्यूब पे ब्रॉडकास्ट किया गया था और उसके साथ ही साथ आईपीएल 2010 के लास्ट के चार मैचेस को थिएटर्स में थ्री में दिखाया गया था। इस सीजन में सचिन तेंदुलकर ने सबसे ज्यादा 618 रन बनाए थे और ऑरेंज कैप अपने नाम की थी और उसके अलावा प्रज्ञान ओझा ने सबसे ज्यादा 21 विकेट निकाले थे और पर्पल कैप अपने नाम की थी। गाइस, आपको ये आईपीएल का इंटरेस्टिंग फैक्ट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलता है अगली वीडियो में। तुझसे तो ना हो पाएगा। अगर ये लाइन सुन के आपका कभी भी अपने आप पे डाउट आने लगे और आप अपने लक्ष्य को छोड़ने का सोच रहे हो, तो आज की कहानी आप अपने दिमाग में रखना बहुत हिम्मत देगी। तो हुआ कुछ यूं कि एक जंगल में एक बरगद का पेड़ था और उस पेड़ पे चील ने अंडे दे रखे थे और उसी पेड़ के नीचे जंगली मुर्गी ने भी अंडे दे रखे थे। एक दिन हवा का बहाव आया और एक चील का अंडा नीचे गिर के मुर्गी के अंडों के साथ मिक्स हो गया। अब समय बीता, अंडे फूटे, वो चील का बच्चा भी बाहर आया, पर वो तो मुर्गी के अंडों के साथ था। अब वो ये सोचते हुए बड़ा हुआ कि वो तो मुर्गी है। अब वो वही करता जो कि मुर्गियां करती थी, वो उतना ही उड़ सकता था जितनी मुर्गियां यूजुअली उड़ती हैं। और आपको पता है कि मुर्गियां ज्यादा नहीं उड़ सकती, आपको पता है। एक दिन वो चील का बच्चा जो कि मुर्गी की तरह पला बड़ा था, उसने आसमान में चील को उड़ते देखा। तो उसने अपनी मुर्गी मां को पूछा कि मां, वो पक्षी कौन है जो बड़े शान से उड़ रहा है? मां कहती है, बेटा वो तो चील है। तो बच्चा मासूमियत से सवाल पूछता है कि हम लोग इतना ऊंचा क्यों नहीं उड़ सकते? तो मां कहती है क्योंकि तुम मुर्गी हो। और ये सोच के कि वो मुर्गी है, सेल्फ डाउट में कभी उसने ट्राई भी नहीं किया ऊंचा उड़ने का और सिर्फ मुर्गी बन के वो जीता रहा और एक दिन मर गया।
अब क्या मोरल निकलता है इस स्टोरी का पता है? लोगों ने कहा, आपने मान लिया, आपने ट्राई भी नहीं करा कि शायद मेरी सच्चाई कुछ और है, मैं कुछ और हूं, वो सोचा भी नहीं और सेल्फ डाउट में ही आप खत्म हो गए। गाइस एक बात बताऊं, जीत अगर सुनिश्चित हो ना तो कायर भी लड़ जाते हैं। बहादुर वो होते हैं जो हार का पता होने के बावजूद भी मैदान में डटे रहते हैं। इसलिए सेल्फ डाउट छोड़ो, अपने आप पे भरोसा रखो और लोगों के बहकावे में। ऐसी पावरफुल स्टोरीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ऐसी वीडियोस को लोगों के साथ शेयर करो ताकि वो भी अपनी जिंदगी में कुछ कर सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में।